अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रियाज़ हाजी, जो प्रोग्राम है ट्रेड यूनियन व्यू। इस वक्त नाज़रीन मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर हैं Shahid Iqbal साहब। आप मरकज़ी Media Coordinator हैं रेलवे प्रेम यूनियन के। यहाँ पर रेलवे यूनियन में बहुत सारे मसाइल हैं, बहुत ज़बरदस्त किस्म के जो मसाइल यहाँ पर दरपेश हैं यहाँ के मुलाजमीन को, यानी रेलवे के मुलाजमीन को, कि उनकी तनख्वाहें नहीं हो रही हैं और उसके बाद जबरी बरतरफियों और उसका भी सिलसिला जारी है, जबरी ट्रांसफर का भी सिलसिला जारी है। हम Shahid Iqbal से पूछते हैं असल पोजीशन क्या है और ये क्यों हो रहा है सब कुछ। अस्सलाम वालेकुम जनाब Shahid Iqbal साहब।
वालेकुम अस्सलाम जनाब, बड़ी मेहरबानी आपने याद रखा।
Shahid Iqbal साहब फरमाइए, आपका ताल्लुक किस यूनियन से? पहले तो अपनी थोड़ा सा तारुफ करा दीजिए अपनी यूनियन का, और फिर हम आपसे बात करते हैं कि क्या मसाइल दरपेश हैं आप।
सर, मैं Pakistan railway employees prem union आसी ग्रुप से मेरा ताल्लुक है और मरकजी Media Coordinator की हैसियत से मैं काम कर रहा हूँ और कराची से मेरा इस वक्त ताल्लुक है।
अच्छा, इस वक्त रेलवे में कितनी यूनियंस काम कर रही हैं?
भाई यूनियन है वैसे तो बहुत हैं, लेकिन कराची के अंदर तकरीबन जो है ना 7-8 यूनियन हैं जो काम कर रही हैं और जिसमें एसोसिएशन वगैरह वगैरह लगा लें तो तकरीबन हमारे पास 10 से 12 बन जाती हैं।
अच्छा, इसमें एसोसिएशन भी हैं, यानी ड्राइवर की एसोसिएशन अलग हो गई या इस तरह के स्टाफ ने अपनी अलग एसोसिएशन भी बनाई।
जी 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 जी
अच्छा, अब आप मुझे बताइए कि आपका ताल्लुक यूनियन से है, ट्रेड यूनियन से है या किसी एसोसिएशन?
जी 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 जी। मेरा ताल्लुक ट्रेड यूनियन से है।
हाँ, ट्रेड यूनियन से, ठीक है। अच्छा, अब मुझे बताइए कि यहाँ पर क्या मसाइल हैं? ये इत्तलात हैं कि रेलवे वर्कर्स को तनख्वाहें नहीं दी जा रही, कई कई माह उनकी तनख्वाह अदा नहीं की जाती। क्या मामलात हैं और इन मसाइल की असबाब क्या है आपके ख्याल में?
रियाज भाई, तकरीबन 14 माह का अरसा गुजर गया तकरीबन, और हमारे को तनख्वाहें अपने टाइम वक्त मुकर्रर पर नहीं मिलती। हमारे यहाँ टूर का सिस्टम है, A tour, B tour, C tour, D tour, जिसमें हेडक्वार्टर टूर अलग है। तो जिनकी तनख्वाहों का तरीका ये है कि हेडक्वार्टर टूर पहली तारीख को आता है, ए टूर 5 तारीख को आता है, बी टूर 10 तारीख को आता है, सी टूर 15 तारीख को आता है और डी टूर भी 15 को ही आता है।
अच्छा,
ये TLA के कच्चे मुलाजमीन हैं।
ये टूर का क्या मतलब है?
तो बात ये हो रही थी,
मुझे थोड़े से नाजरीन को क्लियर करें ना, ये टूर का क्या मतलब?
हाँ मैं आपको जरा सा गाइड कर दूं। हेडक्वार्टर टूर का मतलब है जो ऑफिसर जो आते हैं ना, अफसरान, वो हेडक्वार्टर टूर है जो पहली तारीख को तनख्वाहें होती हैं।
अच्छा अच्छा।
अच्छा, ए टूर जो है वो 5 तारीख को होती है, वो भी अफसरान से निचला तबका आ जाता है जिसमें 16 ग्रेड के लोग आ जाते हैं।
अच्छा, ठीक है।
और इसके बाद 10 तारीख को जो तनख्वाहें आती हैं वो हमारे पास चार्जमैन और मिस्त्री यानी कि वो 9 से लेके और उसके अंदर जो तनख्वाहें आती हैं वो 12 ग्रेड तक आ जाती हैं। और 15 तारीख को सी टूर आता है और डी टूर आता है, वो क्लास 4 का इलाका है, एरिया है, जिसके अंदर हमारे पास जो है 1 से लेके 6 नंबर स्केल के जो है ना मुलाजमीन जो है उसमें शामिल होते हैं।
अच्छा, ठीक है। अच्छा, इसमें डेली वेजेस भी है?
डेली वेजेस जो है वो मखसूस है, वो डी टूर में आते हैं, वो भी हमारे 15 तारीख को ही सैलरी उनकी आउट होती है।
जी। अच्छा, अब इसमें कभी ऐसा होता है Shahid Iqbal साहब के ये तनख्वाह एक एक माह दो दो माह लेट हो जाए?
लेकिन 14 माह जी मैं आपसे ये बताना चाह रहा था कि 14 माह से हमें ताखिर का नतीजा भुगतना पड़ रहा है, जिसमें 20 से 25 दिन हमारे को ताखिर का जो है ना सामना करना पड़ रहा है। अभी हालिया जो है 26 जून को हमने एक एहतजाज रिकॉर्ड कराया कि मई की तनख्वाहें हमें नहीं दी गई थी। हमने एहतजाज इसलिए कराया था कि 28 तारीख से आम तातीलात का ऐलान हो चुका था, तमाम बैंक बंद हो रहे थे और लोग यानी हमारे अफसरान जो है वो अपने घरों पे ईद मनाने के लिए जा चुके थे और हम यहाँ तनख्वाहों का राह देख रहे थे और हमने यहाँ एहतजाजन मेंटेनेंस छोड़ दिया, यानी काम छोड़ हड़ताल थी।
अच्छा,
तो उस पर हमारे जो डिविजनल सुप्रिटेंडेंट हैं खलीली साहब, उन्होंने हमसे राब्ता किया और उन्होंने कहा आप अपनी हड़ताल ख़त्म कर दें। हमने हड़ताल ख़त्म करने से इनकार कर दिया और हमने कहा जब तक हमें SMS bank से नहीं आ जाएंगे सैलरी के देंगे।
ठीक है,
तो उन्होंने इस पर थोड़ा सा सख्त रद्द-अमल का मुजाहरा किया, हमने भी उनको रद्द कर दिया। उसके बाद नतीजा ये निकला कि अल्लाह का शुक्र कि 27 तारीख को रात 8 बजे तक हमारी पेमेंट सब क्लियर हो गई।
ठीक है।
ये अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान था कि हमारे बच्चों में भी ईद की खुशियाँ थोड़ी सी बहाल हो गई, वरना तो रेल की जो तनख्वाह है वो बल्कि महदूद है, उसमें ईद की खुशियाँ तो बहुत।
अच्छा, इसमें थोड़ा सा मुझे क्लियर कीजिए कि इसमें वो लोग जो एहतजाज कर रहे थे उनको भी तनख्वाहें मिल गई?
जी जी जी, उसमें तमाम मुलाजमीन को जी जी सबको मिल गई।
सबको मिल गई?
लेकिन यहाँ उसका नतीजा ये निकला कि उन्होंने इंतकामी कार्रवाई का नतीजा ये था कि उन्होंने रात गए कल 5:30 बजे हमारे लेटर आउट कर दिए कि इनको स्पेयर कर दो और इनको कोटरी ट्रांसफर कर दो, दो बंदों को, जिसमें मुझे किया गया रेलवे प्रेम यूनियन से,
अच्छा,
मैं हमीद बलोच, रेलवे मेहनत कश यूनियन के डिविजनल जनरल सेक्रेटरी, इन दोनों को लेटर जारी कर दिए गए।
अच्छा अच्छा अच्छा, यानी आपको और बलोच साहब को लेटर जारी कर दिए गए उनके ट्रांसफर के लेटर।
जी,
कराची से सखर ट्रांसफर हो गया,
कराची से कोटरी, हैदराबाद समझ में नजदीक है।
कोटरी ट्रांसफर। अच्छा हाँ, अच्छा।
हाँ जी, आज हमारे मरकजी रहनुमाओं ने बाकायदा टेबल टॉक किया है और तकरीबन 2 घंटे की मेहनत के बाद यानी मुज़ाकरात तकरीबन कामयाब हो गए और उसके बाद उन्होंने यकीन दहानी करा दी है कि परसों मंडे वाले दिन आपको वापसी के लेटर मिल जाएंगे और इंशाअल्लाह ताला कैंसिलेशन हो जाएगा जो ट्रांसफ़र है। आज इत्तेफाक की बात है कि मुज़ाकरात में रज़ी साहब भी शामिल थे, राव नसीम भी शामिल थे, मंजूर अहमद मल्ला भी शामिल थे, दीगर और भी थे, उनके नाम अगर मैं गिनवाने लगूँ तो तकरीबन 7-8 लोग थे। तो आपका जो सवाल है वो अहम है कि आज ये यूनियन इस दौराहे पे क्यों पहुंची, तो उसके मामलात ये हैं कि हमारे पास जो है सेक्शन स्टैंड जो है वो ख़त्म की जा रही है। लोको शेड एंड वर्कशॉप के अंदर सिर्फ 3,500 मुलाजमीन हुआ करते थे, जो शॉर्टेज होते होते यानी कुछ रिटायर्ड हो गए, कुछ दुनिया से चले गए, कुछ ट्रांसफर हो गए। आज टोटल 500 अफराद इस वक्त यहाँ हाजिर हैं। 3000 मुलाजमीन छाटी हो चुका है शायद।
Shahid Iqbal साहब, अगर मैं सवाल कर सकूँ आपसे कि ये आप थोड़ा सा समझा दीजिए कि ये रेलवे खसारे में जाता है, उसके असबाब ये हैं कि वो ये कहते हैं कि ये ओवरलोडेड है, यानी एक आदमी की जगह 10-10 आदमी अपॉइंट हुए हुए हैं और इसकी वजह से ये मसाइल हैं।
जी
दूसरा, वो पेंशन की बात करते हैं कि इतनी बड़ी तादाद में लोगों को पेंशन देनी पड़ती है रेलवे को कि वो अफोर्ड नहीं कर सकते। क्या असल वजह है कि जो रेलवे में यूनियन इतनी कमजोर हुई है, क्या इसमें ये असबाब शामिल हैं?
हाँ, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये तो आपको पता है कि जो ऊपर एस्टेब्लिशमेंट बैठी हुई होती है और जो आला कार हैं, जो आला अफसरान हैं, उनको तो सिखाया यही जाता है कि इस तरह का जो है ना कहानी सुनाएं, जो कि वाहिद इदारा है रेल का जो कि 3 महीने पहले एडवांस पेमेंट लेकर सफरी सहूलत 3 महीने बाद देती है, उसके पास इनकम होती है और वो तनख्वाह देने के लिए काबिल नहीं है। जबकि दीगर इदारे अगर डिफेंस एरिया में चले जाएं, यानी पुलिस को देख लें, नेवी को देख लें, एयरफोर्स को देख लें, फौज को देख लें, जो कोई कमाई का रास्ता नहीं है, उनको वक्त मुकर्रर पे तनख्वाहें क्यों दी जा रही हैं? ये चीज मैंने देखे ना कि करप्शन तो अगर देखा जाए तो ये ऊपर अफसरान कर रहे हैं, जो कि अगर मैं इसको अगर हिस्ट्री में चला जाऊं,
नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि रेलवे वाकई खसारे में है या ये अफसरान और मिली भगत है मुख्तलिफ लोगों की?
जी, इसमें ज़्यादातर तो देखा जाए इसमें अफसरान का बहुत बड़ा हाथ है, क्योंकि करप्शन जो है ना वो ऊपरी सतह पे होती है। क्लास 4 का मुलाजिम जो मजदूर है वो बहुत ज़्यादा अगर चोर होगा ना, वो घंटे या आधे घंटे का चोर होगा। वो ड्यूटी में डंडी तो मार सकता है, लेकिन वो किसी चीज़ की करप्शन नहीं कर सकता, नामुमकिन है कि ऐसा कोई कर जाए। तो अफसरान जो TA DA के नाम पर जो हजारों और लाखों रुपया कमा रहे हैं, उनको कोई बोलने वाला है? जरा उनकी सैलूनों को हालत
नहीं, वो तो वन टाइम होता है ना। जैसे देखें ना, मैं अगर आपसे सवाल कर सकूं, मुझे आप ये समझा दीजिए कि वो टीटी जो होता है और टीटी से के हवाले से उसी सतह के दूसरे जो मुलाजमीन होते हैं वो ज़ाहिर अफसरान तो नहीं होते ना, लेकिन वो अफसरान में शामिल है आपके ख्याल।
जी नहीं नहीं नहीं, जो DCO हो गए
टिकट चेकर, मैं आपसे सवाल स्टेब्लिश होने दीजिए मेरा। मैं आपसे पूछना ये चाहता हूँ कि जब बगैर टिकट लोग सफर करते हैं तो उसमें टीटी की मिलीभगत होती है, टिकट चेकर की मिलीभगत होती है, तो वो आप नहीं कह रहे कि आप नहीं समझते कि वो भी करप्ट होता है?
बिल्कुल करप्शन है वो हकीकत में। जहां 1000 रुपए का किराया है, ये 400 रुपए के अंदर जो ना मजदूर को यहाँ से किसी भी एक मुसाफिर को लेके जाते हैं, वो 400 रुपए रेल के बजाय उनकी अपनी जेब में जाते हैं।
तो ये तो निचली सतह के लोग कर रहे हैं ना, मैं तो ये निचली सतह के लोग कर रहे हैं ना, मैं यही तो आपसे सवाल कर रहा हूँ कि आप कैसे कह रहे हैं कि सिर्फ नीचे के लोग सिर्फ आधे घंटे के चोर होते हैं?
बिल्कुल नहीं, देखिए मैं आपकी बात करूं, निचला तबका जिसको कहा जाता है वो मजदूर तबका होता है। ये मजदूर तबके पे भी नहीं आता ST वगैरह। ST वगैरह माशाल्लाह जो है वो 12 नंबर, 14 नंबर और 56 16 नंबर स्केल के लोग चले गए। आप खुद सोचें कि इस क्लास 4 जो है ना वो 6 नंबर 8 नंबर तक है। 9 नंबर के बाद भी अगर देखा जाए तो मिस्त्री सुपरवाइजरों में आ जाते हैं, अफसरान 16 के बाद है, बीच में जो आते हैं वो इंचार्जेज हैं। तो करप्शन तो निचली सतह का मतलब ये नहीं है कि नीचे वाला तबका करता है।
अच्छा,
14 नंबर 16 नंबर वाले अगर कर रहे हैं, यहाँ पे इसमें एक और भी ताल्लुक है ST के साथ साथ।
थोड़ी सी मुझे तफसील अगर आप बता सकें कि कितने लोग उस सतह से नीचे हैं जो करप्शन कर रहे हैं, यानी करप्शन जो करने वाले हैं, आप कह रहे हैं कि वो टीटी है या जो भी टिकट चेकर है, वो आप कह रहे हैं कि वो अफसरान में शामिल होता है, यही कह रहे हैं ना
नहीं, अफसरान का मतलब ये मैं ये बात नहीं समझ रहे। यहाँ बताया मैंने कैटेगरी 3 है, एक क्लास 4 है जो हमारा मजदूर तबका है, और मजदूर तबका वो है जो सिर्फ हाथ से काम करने वाला है।
यार।
अब ST हो गया या गार्ड हो गया,
आप एक ST को अपनी यूनियन का मेंबर नहीं तसव्वुर करते?
नहीं, यूनियन में अगर जो आते हैं, हमारे पास ऐसे भी लोग हैं जो 12, 14, 16 नंबर वाले भी यूनियनों में जो है ना ओहदेदार होते हैं।
बस तो फिर इसका मतलब ये है कि वो आप ही की कैटेगरी के लोग हैं ना यार, वो करप्शन कर रहे हैं, तभी तो ये रेलवे जो है खसारे में जा रहे हैं ना।
आपकी बात को मैं ऊपर रखते हुए कहूंगा कि अगर वो जो लोग हैं उनके खिलाफ अगर कार्रवाई की जाए तो हम आपको मना तो नहीं कर रहे, लेकिन जो उससे ऊपर बैठे हुए हैं, जो 18 नंबर और 20 नंबर स्केल वाले हैं, उनकी जरा सैलूनों को तो जाके देख लें, उनके बंगलों की तो कंडीशन देखिए, जिससे लाखों रुपया महीने का जो ना समझ लो कि उस पर जो ना अखराजात होते हैं।
ठीक है, अच्छा ठीक,
और मजदूर के घरों के अंदर 30-30 साल हो गए, उनके अंदर एक चूना सफेदी नहीं हुई है, जो उनकी तनख्वाह से 5% कटौती हर माह होती है। करप्शन तो ये है
अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है, बहुत
कि जिसका कोई हिसाब ही नहीं है आज तक। अगर कहेंगे मैं उसके ऊपर एक आर्टिकल बना रहा हूं, उस आर्टिकल को मैं आपको जरूर दूंगा।
ठीक है, बहुत ठीक है, इंशाल्लाह आप भेजिएगा, मैं उसको भी देखूंगा। बहुत शुक्रिया जनाब Shahid Iqbal साहब, आपने गुफ्तगू की। नाज़रीन, Shahid Iqbal साहब हमसे बात कर रहे थे, उन्होंने कुछ तफसीलात बताई हैं, करप्शन के हवाले से भी उन्होंने बात की है, जबकि दीगर तफसीलात भी उन्होंने बताई हैं कि मजदूरों के साथ वहाँ क्या सलूक हो रहा है। और सबसे ज़्यादा अहम बात ये इन्होंने की है कि सबसे पहले अगर सैलरी दी जाती है, जो बहुत बड़ा जुल्म है, वो अफसरान को जो पहले से ही वेल ऑफ हैं उनको दी जाती है, और आखिरी में नंबर उनको आता है कि जो हैंड टू माउथ लोग होते हैं, जो इंतजार कर रहे होते हैं कि सैलरी आएगी, या वो उधार पे अपना घर चला रहे होते हैं और जब वो सैलरी आती है तो वो उधार में चली जाती है। ये पाकिस्तान में बहुत बड़ा जुल्म है। एक मजदूर को सबसे पहले सैलरी मिलनी चाहिए उसूली तौर पर, और जो अफसरान हैं उनको आखिरी सतह पर ला के सैलरी मिलनी चाहिए, इसलिए कि वो तो वेल ऑफ लोग होते हैं। ये तमाम गुफ्तगू को मैं आपके हवाले करता हूँ, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।